आज की वीडियो में मैं लेकर आई हूँ kadhai paneer की रेसिपी। इस तरीके से बनाने से ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाता है और खाने में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। हेलो फ्रेंड, Suchita Maithil Kitchen में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए इस टेस्टी सी रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए यहाँ पर मैं 300 ग्राम के करीब पनीर ली, ले ली हूँ, जिसे मैं इस तरीके से क्यूब साइज़ में काट कर तैयार कर ली हूँ। और ये बहुत बड़ा साइज़ नहीं है, मीडियम साइज़ है। आप अपने हिसाब से पनीर को कट कर सकते हैं। और इसके लिए यहाँ पर मैं ले ली हूँ प्याज, येलो वाली शिमला मिर्च, रेड शिमला मिर्च, साथ ही में ग्रीन शिमला मिर्च। तो इसे मैं क्यूब साइज़ में काट कर तैयार कर ली हूँ। इस तरीके से काटने से ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है देखने में। और मसाले के लिए मैं यहाँ पर तैयार कर ली हूँ प्याज, टमाटर, थोड़ी सी काजू, थोड़ी सी लहसुन, थोड़ी सी अदरक, थोड़ी सी हरी मिर्च। तो ये सभी चीज़ें हमें थोड़ी सी भुनकर ग्राइंड करनी है। और मसाले मैं यहाँ पर ली हूँ एक चम्मच साबुत जीरा, दो चम्मच साबुत धनिया, साथ ही में ली हूँ पाँच से सात काली मिर्च साबुत, और इस तरीके से चार ली हूँ लौंग साबुत ही, और साथ ही में ली हूँ दालचीनी थोड़ी सी और थोड़ी सी मतलब दो लाल मिर्च, और ये है खसखस का पाउडर जिसे पोस्तो दाना भी बोलते हैं। तो मेरे पास ये पाउडर था, आपके पास अगर दाना हो तो इसी में ऐड कर लें। और सबसे पहले हम ग्रेवी के लिए मसाला तैयार करेंगे। तो इसके लिए यहाँ पर मैं कढ़ाई में एक चम्मच के करीब तेल डाल दी हूँ और सभी मतलब कि जैसे कि अदरक, लहसुन, हरी मिर्च, प्याज, काजू, मतलब काजू बाद में डालनी है, प्याज और टमाटर को ऐड, और इसे हमें मीडियम फ्लेम पर 30 से 40 सेकेंड तक भूनना है। इसे बहुत ज़्यादा नहीं भूननी है, बस इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी आने लगे, बस इतना ही भूनना है। और देख सकते हैं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी भी आ गया है और मिर्ची में थोड़ा-थोड़ा कलर भी आना स्टार्ट हो गया है। इतना भूनने से ये सब्ज़ी ना काफ़ी ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो अब इस टाइम पे हम काजू ऐड कर देंगे, जो कि हम पहले से तैयार करके रखे थे। और काजू बहुत ज़्यादा ऐड नहीं करना है, बस आठ से दस पीस ही ऐड करनी है। और अभी हमारी सभी चीज़ हो गई है तैयार। तो अब हम गैस का फ्लेम कर देते हैं ऑफ और इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। ठंडा होने के बाद इसे हम एक ग्राइंडिंग जार में निकाल लेंगे और देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है, मतलब थोड़ा सा सॉफ्ट हो गया है सभी और मतलब मसाले का सामान। और इसे हम निकालने के बाद इसे ग्राइंड कर लेंगे और इसे एकदम स्मूथ पेस्ट बनाना है। तो एक बार इसे ग्राइंड करें तो ये पूरी तरीके से नहीं पिसता है, इसमें थोड़ा सा हम पानी ऐड कर देंगे। पानी ऐड करने के बाद ये बहुत ही बारीक रूप से पिस जाता है और बहुत ही बारीक हमें पिसनी भी है, तभी तो हमारी ग्रेवी एकदम अच्छा टेक्सचर आएगा ग्रेवी का। और देख सकते हैं ये पूरी तरीके से तैयार हो गई है। तो इसे हम रखते हैं साइड में और सूखे मसाले को हम तैयार करेंगे। तो इसके लिए एक पैन लेंगे और पैन में हम सब सभी सूखे मसाले को ऐड कर देंगे और हमें इसे 30 से 40 सेकंड भूननी है। इसे भी हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूननी है और मीडियम फ्लेम पर भूननी है। और जब जीरा हमारी थोड़ी थोड़ी चटकने लगे उतना भूननी है। तो देख सकते हैं अब जीरा थोड़ा थोड़ा चटकने लगा है। तो इसे इस तरीके से पैन को हिलाते जाए जिससे कि हमारे मसाले जले ना। और देख सकते हैं ये बहुत ही जल्दी मतलब तैयार हो जाता है। और इस तरीके से भूनकर जब हम मसाले डालेंगे सब्जी में तो सब्जी का टेस्ट रियल में बहुत ही अच्छा आएगा। और इस तरीके से बनाने से रियल में रेस्टोरेंट भी फैल मतलब कर जाएगा, इतना अच्छा सब्जी घर में हम तैयार करेंगे। और इसे भी हम पाँच मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद इसे हम ग्राइंडिंग जार में निकाल लेंगे।
और इसे हम बारीक रूप से पीस लेंगे। तो ये जो भुना रहता है ना, ये बहुत ही आराम से पिस जाता है और देख सकते हैं हमारी जो मसाला है वो भी पाउडर पिस चुकी है। तो मेरे पास यहाँ पर खसखस का पाउडर था तो मैं इसे एक बार डालकर मिक्स कर दूँगी। तो इससे क्या होगा ना, ये अच्छे तरीके से इसमें मिक्स हो जाएगा। और ये हमारा सूखा मसाला भी हो गया है तैयार। तो अब हम चलते हैं गैस की तरफ। गैस का फ्लेम मीडियम करके एक कढ़ाई चढ़ाएंगे और उसमें एक से दो चम्मच तेल डालेंगे। जब हमारी तेल गर्म हो जाए तब इसमें हम प्याज और तीनों कलर का शिमला मिर्च डाल देंगे। आपके पास सिर्फ अगर हरी कलर का शिमला मिर्च हो तो आप सिर्फ हरी कलर का भी डाल सकते हैं, इससे इसका टेस्ट में कोई अंतर नहीं आता है। बस कलरफुल के लिए मैं तीनों शिमला मिर्च का यूज की हूँ। और इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं भूननी है, बस तीस से चालीस सेकेंड भूननी है, जिससे इसका थोड़ा सा कच्चापन निकल जाए। और देख सकते हैं हमारी शिमला मिर्च जो है वो भुना गई है। तो इसे हमें ओवर कुक नहीं करनी है, थोड़ा सा कच्चापन रहता है वही ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। तो इसे हम किसी बर्तन में ट्रांसफ़र कर लेंगे और देख सकते हैं ये कितना अच्छा लग रहा है। मतलब तीनों कलर का शिमला मिर्च डालने से यही होता है कि सब्जी थोड़ा कलरफुल दिखता है, बाकी टेस्ट उतना ही आता है जितना आप मतलब कि तीनों कलर का डालिए या फिर एक कलर का डालिए। इसके बाद हम कढ़ाई में फिर से दो से तीन चम्मच तेल डालेंगे और तेल जो है ना वो हल्का गर्म होना चाहिए। इसी टाइम पे हम इसमें हल्दी पाउडर और काश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। इससे हमारी ग्रेवी का कलर जो है ना वो बहुत ही ज़्यादा रिच आएगा। और इसे हमें भूनना नहीं है, बस तेल में मिक्स करनी है। और इसमें हमें पेस्ट जो हमने पहले से बनाकर तैयार करके रखा हुआ था वो ऐड कर देंगे और इसे चलाते हुए मिक्स करनी है। और इसी टाइम पे जो हम पेस्ट मतलब तैयार किए थे ग्राइंडिंग जार में, उसमें बहुत सारा पेस्ट लगा रहता है, तो आप उसमें पानी डालकर और इसी में ऐड कर दें। मैं इसमें धोकर डाल चुकी हूँ मिक्सर जार को। और हमें क्यों बर्बाद करना, मतलब पैसा तो लगता है ना <laughs> तो इसी टाइम पे ऐड कर देंगे और इसे हमें ढककर पकाना है। लगभग इसे सात से आठ मिनट तक लो टू मीडियम फ्लेम पर इसे ढक ढक कर पकाना है और बीच बीच में इसे चलाते भी रहना है, जिससे हमारी मसाला जो है वो नीचे से लगे ना। और देख सकते हैं मतलब ये कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है और मसाला बहुत ही ज़्यादा स्मूथ लग रहा है, देखने से भी लग रहा है कि ये बहुत ही ज़्यादा ऐसे क्रीमी हो गया है। सात से आठ मिनट के बाद इसमें हम पाउडर ऐड कर देंगे जो कि हम पहले से तैयार करके रखे हुए थे और थोड़ा सा बचा कर रख लेंगे जो कि हम बाद में यूज करेंगे। और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है। ये बहुत ही आराम से मिक्स हो जाता है और देख सकते हैं ये मिक्स होने के बाद ये कुछ इस तरीके का लग रहा है। और इसे अच्छे तरीके से मिक्स करने के बाद इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। तो आप अपने सेहत अनुसार नमक डाल सकते हैं। अगर आपको पतली ग्रेवी चाहिए तो थोड़ा सा ज़्यादा नमक डालें और अगर आपको गाढ़ी चाहिए तो थोड़ा सा कम डालें। और नमक डालने के बाद इसे हम प्लेट से ढक देंगे और इस टाइम पे भी इसे हमें चार से पाँच मिनट तक अच्छी तरीके से लो फ्लेम पर पकाना है। इससे इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और देख सकते हैं हमारी ग्रेवी कितनी ज़्यादा थिक हो गई है। तो इसे इस टाइम तक पकाना है और ये अब हमारी ग्रेवी जो है सब्जी के लिए पूरी तरीके से तैयार हो गई है। तो इस टाइम पे मैं इसमें एक गिलास पानी डालूंगी। अगर आपको ज़्यादा पतली चाहिए या फिर ज़्यादा ग्रेवी चाहिए तो थोड़ा सा ज़्यादा भी डाल सकते हैं।
मैं इसे मतलब चावल के लिए बना रही हूँ, इसलिए इसे मतलब थोड़ा सा पतला रख रही हूँ। अगर आपको रोटी के लिए चाहिए तो थोड़ा सा गाढ़ा इससे भी रख सकते हैं। तो पानी डालने के बाद इसे अच्छी तरीके से हम पहले मिक्स करेंगे। इसके बाद इसे हम प्लेट से ढककर इसमें हम उबाल आने देंगे। तो इसे हमें बहुत ज़्यादा नहीं उबाल आने आने देना है, बस एक उबाल आ जाए इतना ही मतलब सफिशेंट है। तो देख सकते हैं इसमें अब उबाल आ गई है। तो इसे हम अच्छे तरीके से पहले मिक्स करेंगे। इसके बाद इसमें हम पनीर ऐड करेंगे और मिक्स करने के बाद देख सकते हैं हमारी ग्रेवी कितना ज़्यादा मतलब अच्छा लग रहा है। तो इसमें हम सभी पनीर को इस तरीके से बारी बारी से ऐड कर देंगे, क्योंकि एक साथ हम पनीर डालेंगे तो ग्रेवी हमारे ऊपर उड़ सकती है। तो पहले थोड़ा सा बारी बारी से डाल दें, इसके बाद आप जब कम पनीर कम जाए तो एक साथ डाल सकते हैं। और पनीर डालने के बाद इसे हम पहले मिक्स करेंगे अच्छी तरीके से और देख सकते हैं कितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मिक्स करने के बाद इसमें हम सभी शिमला मिर्च, प्याज जो कि भून कर रखे थे उसे भी इसी टाइम पे ऐड कर देंगे, जिससे कि ये भी थोड़ा सा पक जाए और थोड़ा सा मतलब कच्चा भी रहे। तो हमें पनीर को बहुत ज़्यादा नहीं बॉयल करनी है, बस इसमें ग्रेवी में अच्छी तरीके से मिक्स करने के बाद इसे हमें प्लेट से ढककर तीन से चार मिनट तक पकाना है। तो पहले इसे अच्छे तरीके से मिक्स करके इसके बाद इसे चार से पाँच मिनट तक ढककर पकाना है। तो बीच में हमें एक से दो मिनट के बाद प्लेट हटाकर चेक भी करनी है, क्योंकि हमारी ग्रेवी जो है वो बहुत ज़्यादा पतली नहीं है तो नीचे से लग सकती है। और देख सकते हैं एक से दो मिनट के बाद कितना अच्छा लग रहा है ये देखने में। तो इसे फिर से मिक्स करेंगे हम अच्छे तरीके से और इसे फिर से हम प्लेट से ढककर एक से दो मिनट तक और पकने देंगे, जिससे कि हमारी ग्रेवी थोड़ी सी और ठीक हो जाए और सब्जी का टेस्ट रियल में बहुत ही अच्छा आता है इस तरीके से। और एक से दो मिनट के बाद प्लेट हटाकर चेक करेंगे तो देख सकते हैं वाह कितना अच्छा लग रहा है सब्जी देखने में, एकदम मतलब रेस्टोरेंट स्टाइल लग रहा है और ग्रेवी भी काफ़ी थिक हो गई है। तो इस टाइम पे इसमें क्या करेंगे ना, हम जो सूखे मसाले का जो मतलब पाउडर बनाए थे उसका थोड़ा सा मतलब ऐड कर देंगे, जो कि हम पहले से बचा कर रखे थे, और उसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। तो आप लोग एक इस तरीके से एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। और ये हमारी सब्जी हो गई है तैयार। तो इसे धनिया के पत्ते से गार्निश कर देंगे और गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे प्लेट से ढककर चार से पाँच मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। इससे इसके सब्जी का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है, साथ ही सब्जी भी हमारी थोड़ी सी थिक हो जाएगी। और देख सकते हैं हमारी सब्जी कितना ज़्यादा थिक हो गई है। तो अब चलते हैं इसे सर्व कर लेते हैं और देख सकते हैं हमारी सब्जी कितना अच्छा बनकर तैयार हुआ है। और इस तरीके से जब आप घर पे सब्जी बनाएंगे तो आप पक्का मतलब यकीन मानिए कि आप रेस्टोरेंट का सब्जी खाना भूल जाएंगे। मतलब इतना अच्छा kadhai paneer घर में तैयार हो जाता है। और देख सकते हैं सब्जी का टेक्सचर कलर कितना अच्छा आया है। सर्व मतलब सर्विंग बाउल में निकालने के बाद आप चाहे तो इसे धनिया के पत्ते से फिर से गार्निश कर सकते हैं। और आज की रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे तो ये सब्जी बहुत ही ज़्यादा पसंद आया था जब मैं बनाई तो, और खाने में रियल में काफ़ी ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसे आप पुलाव के साथ खा सकते हैं, रोटी के साथ खा सकते हैं, पराठे के साथ खा सकते हैं। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, thank you.